उधर केशव मालती से मिलने के बाद अवधेश बाबू के कमरे में जा पहुंचा और बोला, अवधेश बाबू। अवधेश बाबू बोले, अरे केशव लौट आए? तो वह अवधेश से कहने लगा, हाँ बाबू लौट आया। अब तो अवधेश बाबू बोले, तुम्हारी माँ कैसी है? केशव बोला, ठीक है। तो अवधेश बाबू बोले, अच्छा ठीक है, अच्छी बात है। तो केशव बोला, अच्छा अवधेश भाई, मैं अभी मालती से मिलकर आ रहा हूँ। अवधेश ने कोई जवाब नहीं दिया। केशव बोला, अवधेश बाबू, मालती वाकई में बहुत अच्छी लड़की है, अगर छोटे मुंह बड़ी बात कहूँ तो माफ़ करना मालिक। अवधेश बाबू, मालती में आपकी जीवन संगनी बनने के सभी गुण हैं, वह बहुत ही नेक दिल लड़की है। इस हवेली की मालकिन के जाने के बाद एक ऐसी ही बहू की जरूरत है जो मालकिन की छोड़ी जिम्मेदारियों को पूरी तरह निभा सके। अवधेश ने कोई जवाब नहीं दिया। अवधेश बाबू केशव बोला, अगर आप कहें तो मैं एक बार जमींदार साहब से बात करूं। मुझे पूरा विश्वास है कि कहीं ना कहीं मालती के लिए भी उनके मन में कोई जगह तो जरूर होगी और वह जरूर मान जाएंगे इस रिश्ते के लिए। तो अब वह केशव से कहने लगा, छोटे मालिक कहने लगे, केशव मुझे नहीं लगता आज मैंने बाबा का जो रूप देखा है, मुझे अब उनके सामने जाने में भी शर्म आ रही है। तब केशव कहने लगा, मालिक शर्म कैसी, प्यार करना कोई गुनाह तो नहीं है। अवधेश बाबू बोले, ठीक है केशव, एक बार तुम भी चाहो तो कोशिश करके देख लो। लेकिन केशव सब मालती के आगे बिना मालती के कदम नहीं बढ़ाना चाहती आगे, तो आखिर मैं कब तक सबसे अकेला लड़ूंगा, मालती तो मेरा साथ ही नहीं देना चाहती। केशव बोला, अवधेश बाबू, मालती बहुत ही समझदार है, सुलझी हुई लड़की है, शायद इसलिए वह आपको चाहते हुए भी अपने प्यार का इजहार नहीं कर रही, क्योंकि वह जानती है अगर उसकी शादी आपसे हो गई तो उसके साथ साथ आप पर भी लोग उंगली उठाएंगे। तब छोटे मालिक बोले, केशव तुम मालती को समझाओ, मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, उसके बिना जी नहीं पाऊंगा। केशव बोला, अवधेश बाबू परेशान ना हो, मैं कल मालती को एक बार फिर मिलूंगा और जमींदार साहब से भी बात करूंगा। अगले दिन मालती ने सुबह जल्दी उठकर अपना सामान बांधना शुरू किया। कलावती और कलुआ अभी सो रहे थे। मालती इनके जागने से पहले ही सारा सामान बांध लेना चाहती थी, किंतु खटपट की आवाज़ सुनकर थोड़ी देर में कलावती की नींद खुल गई और कलावती मालती को सामान सम, समेटता देखकर सकते में आ गई और बोली, अरे क्या कर रही है मालती, ये सामान क्यों बांध रही हो, कहाँ जा रही हो? तब मालती बोली, माँ अब हम यहाँ नहीं रहेंगे, हम अपने घर अपने गांव लौट जाएंगे। कलावती बोली, कैसी बातें कर रही हो, यह भी कोई भला बात हुई? मालती बोली, नहीं माँ, अब हम यहाँ नहीं रह सकते, अगर हम यहाँ रहेंगे तो बात और बढ़ेगी और अवधेश बाबू चैन से नहीं जी सकेंगे और ना ही मैं, और जमींदार बाबू की तो जो जीवन भर की इज्जत कमाई हुई है वो मिट्टी में मिल जाएगी। कल जो भी हुआ उसके बाद यह बिन सिर पैर की बातें हवा की तरह पूरे गाँव में फैल जाएंगी। इसलिए माँ मैं नहीं चाहूँगी कि मैं यहाँ रहूँ और आप और कलुआ को मेरे साथ चलना होगा। आज के बाद इस हवेली में हमारा कोई संबंध नहीं है।
कलावती बोली, कैसी पागलों वाली बात कर रही हो? भला सोचा है हमारे जाने से अवधेश बाबू और जमींदार बाबा को कितना बुरा लगेगा। मालती बोली, हम उनके बिना बताए ही चले जाएंगे। मालती की बातें सुनकर कलावती को अपने मंसूबों पर पानी फिरता नजर आने लगा। उसको अपने सारे सपने धूल में मिलते दिखाई दे रहे थे। किसी तरह भी मालती को वह रोकना चाहती थी। कलावती ने जोर जोर से चिल्लाकर मालती से कहा, कैसी बातें कर रही हो मालती? ऐसे हम यहाँ से जा सकते हैं? कैसे जा सकते हैं? बदनामी की चादर ओढ़कर बाहर निकलेंगे तो हमारी बहुत जगह हंसाई होगी। इसलिए मैं ना कहीं जाऊंगी और जब तक दूध का दूध और पानी का पानी नहीं हो जाता मैं हवेली से बाहर पाँव नहीं रखूंगी। मालती कहने लगी, तो ठीक है माँ, आप यहाँ पर रहो, मुझे नहीं रहना, मेरे में हिम्मत नहीं है बाबा से नजरें मिलाने की। कलावती बोली, लेकिन बिटिया। कलावती मालती बोली, माँ मैं जानती हूँ आपने छोटी सी बात का बतड़ंग बना दिया। जब मैंने आपसे कहा था ऐसा कुछ नहीं है, फिर क्या जरूरत थी इतना बड़ा बवाल करने की। माँ, हमें अपनी हद में रहना चाहिए, कल तभी हमारी इज्जत है, इसलिए हम यहाँ रहने का हमारा कोई मतलब नहीं, मैं जा रही हूँ। कलावती समझ गई कि मालती ने ठान लिया है, हवेली छोड़ने का फैसला कर लिया है, अब उसे रोकना मुश्किल है। थोड़ी देर तो वो मालती को सामान समेटते देखने लगी और फिर धीरे से आगे बढ़कर मालती की मदद करने लगी। कलुआ को जगाया और उसके हाथ मुंह धुलवा कर बोली, चल कलुआ, बस इतने ही दिनों का सुख किस्मत में लिखा था, आगे का जीवन फिर उस झोपड़ी में कटेगा। कलावती की बातें सुनकर मालती की आंखों में आंसू छलक पड़े। आज हवेली में सन्नाटा था, शायद सभी लोग अभी सो रहे थे। बाहर बगीचे में चिड़ियाओं के चहचहाने की आवाजें आ रही थी और हवेली के बाहर अभी भी अंधेरा था, किंतु अवधेश बाबू के कमरे की लाइट जल रही थी। शायद वो रात में लाइट बंद करना भूल गए थे, फिर शायद रात भर सोए ही नहीं थे। अवधेश बाबू के कमरे की ओर देखते ही मालती की आंखों में आंसू आ गए। मालती आगे बढ़ चली, उसके पीछे पीछे कलावती और कलुआ भी थे। कलावती ने एक बार फिर मालती से कहा, एक बार और सोच ले मालती, फिर ऐसी सुख सुविधाएं जीवन में कभी नसीब नहीं होंगी। इस तरह रात के अंधेरे में मुंह चुरा कर ले चलने से तो तेरे जमींदार बाबा और भी नाराज हो जाएंगे। अवधेश बाबू को बहुत बुरा लगेगा। धनिया और शीला काकी कन्हैया सब यही सोचेंगे कि हम यहाँ से दुम दबाकर भाग गए, क्या यह सब अच्छा होगा? कलुआ बोला, माँ हम हवेली छोड़कर क्यों जा रहे हैं? यहाँ तो हमें कोई कुछ कहता भी नहीं, कितने प्यार से सब लोग बात करते हैं, फिर यूं अचानक हवेली छोड़कर क्यों जा रहे हैं? अवधेश बाबू भी हमें बहुत प्यार करते हैं माँ। स्कूल में मेरे दोस्त पूछेंगे तुम लोग उस मकान में क्या क्यों वापस आ गए, तो मैं क्या जवाब दूंगा? कलावती ने एक बार कलुआ की ओर देखा और फिर मालती की ओर देखा और यूं उसे लगा जैसे मालती के कानों में किसी की बातें जा ही नहीं रही थी। मालती तो अपनी दुनिया में खोई हुई थी, बस उसके कदम उसके अनुसार चल रहे थे।
आगे बढ़ती चली जा रही थी। उसे नहीं मालूम था उसका फैसला सही है या गलत, लेकिन अब वह एक क्षण भी उस हवेली में रहना नहीं चाहती थी, क्योंकि उसके लिए मान सम्मान बहुत बड़ी बात थी। वह जानती थी हवेली में रहकर उसका मान सम्मान ज़्यादा दिन नहीं टिक पाएगा। बस यही सोचकर वह हवेली से बाहर जाने के दरवाजे पर आ गई। तभी एक जोरदार आवाज आई, ठहरो। मालती घबरा गई, मानो उसकी चोरी पकड़ी गई हो। कलावती ने तुरंत पीछे मुड़कर देखा, सामने जमींदार साहब खड़े थे। उसके तो पसीने छूट गए। वह बोली, जमींदार साहब। कलावती की जवान लड़खड़ा रही थी। जमींदार साहब बोले, मालती रुको। जमींदार साहब, जो कलावती कहने लगी, हमें रोक रहे हैं, मालती रुक जाओ। कलावती मालती से कहने लगी तो मालती के पैर वहीं रुक गए और वह सिर झुकाकर खड़ी हो गई। जमींदार साहब बोले, कहाँ जा रही हो? मालती ने कोई जवाब नहीं दिया। जमींदार साहब फिर गरजे, मैंने पूछा कहाँ जा रही हो? मालती ने धीरे से किया, बाबा मैं अपने गांव अपने घर जा रही हूँ। मालती ने धीरे से कहा। जमींदार साहब बोले, मेरी बिना आज्ञा के इस हवेली से बाहर तुम एक कदम नहीं निकाल सकती हो। क्या जाने से पहले तुमने मुझे बताकर जाना उचित नहीं समझा? मालती, मुझे तुमसे यह उम्मीद नहीं थी। कलावती बोली, जमींदार साहब मैंने तो इससे कहा था, लेकिन इसने मेरी एक नहीं सुनी। मैंने इससे कहा था एक बार जमींदार साहब से मिल लेते हैं, लेकिन इसे क्या पड़ी है मेरी सुनने की। जमींदार साहब गरजे, मैं तुमसे बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तो अपनी कांति बिटिया से बात कर रहा हूँ। जमींदार बाबा के मुंह से यह अपनापन बोल सुनकर मालती की आंखों में आंसू आ गए। वह फबक कर रो पड़ी। रोते हुए बोली, जमींदार बाबा मुझे जाने दीजिए, मैं यहाँ नहीं रह सकती। जमींदार साहब बोले, क्यों नहीं रह सकती? मालती बोली, नहीं बाबा, मैं नहीं रह सकती इस हवेली में। इस हवेली में बड़े बड़े सपने पलते हैं और मेरी इन छोटी छोटी आंखों को उन सपनों को देखने की आदत नहीं है, इसलिए मैं यह हवेली छोड़कर जा रही हूँ। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना बाबा। अभी दोनों में आपस में बातें चली रही थी कि तभी धनिया और शीला काकी भी आ गई। उधर से कन्हैया भी आंखें मलता हुआ अपने कमरे के बाहर निकला और चुपचाप जाकर तीनों जमींदार साहब के पास खड़े हो गए। जमींदार साहब बोले, मालती जब तक मैं ना कहूँ तुम इस हवेली से बाहर नहीं जा सकती हो, समझ गई? अभी तुम इतने बड़े ही नहीं हुई हो कि इतने बड़े बड़े फैसले तुम स्वयं लो। बाबा कहा है तुमने मुझे, और इस रिश्ते से तुम वही करोगी जो मैं कहूँगा। अभी कल की बात पूरी नहीं हुई है। तुम क्या समझती हो तुम्हारे चले जाने से ये सारी बातें खत्म हो जाएंगी? नहीं, बात एक और है, दूसरे पर लगाए आरोप अधूरे रह जाएंगे। कन्हैया जाओ और अवधेश को बुला कर लाओ। कन्हैया दौड़ा हुआ दौड़ कर गया और अवधेश बाबू को बुला लाया।
सारी रात सो ना पाने के कारण अवधेश को भौर होते ही झपकी लग गई थी। तभी कन्हैया ने अवधेश का दरवाजा खटखटाया। अवधेश बाबू, अवधेश बाबू, चलिए आपको जमींदार साहब बुला रहे हैं। अवधेश ने हड़बड़ी से उठा और उसने भागकर दरवाजा खोला और कहा, अरे कन्हैया क्या हुआ इतनी सुबह सुबह? तो कन्हैया बोला, अवधेश बाबू आपको मालिक ने बुलाया है। अवधेश बाबू बोले, क्यों, क्या हुआ? अरे वह कन्हैया कहने लगा, मालती है ना, वह और उसकी माँ सुबह सुबह घर छोड़कर जा रहे थे, किसी को भी बिना बताए। जमींदार साहब ने उन्हें पकड़ लिया और बहुत गुस्सा किया है। बोले, इतने आरोप लगाने के बाद तुम ऐसे नहीं जा सकती हो, उन्होंने अभी आपको बुलाया है। तो अवधेश बाबू बोले, यह तुम क्या कह रहे हो, इतना सब हो गया और मुझे अब बता रहे हो, चलो देखता हूँ। थोड़ी देर में अवधेश बाबू जमींदार साहब के सामने खड़ा था और बोला, पिताजी बोलिए, आपने मुझे बुलाया? जमींदार साहब बोले, हाँ बेटा, यह लोग घर छोड़कर जा रहे हैं, कल जो भी हुआ उसके बाद इस हवेली में नहीं रहना चाहते, बताओ क्या करना चाहिए? अवधेश बोला, जाने दीजिए पिताजी, जब यह यहाँ रहना ही नहीं चाहते तो जबरदस्ती रोकने का क्या फ़ायदा। अब तो बड़े मालिक बोले, अच्छा, फ़ायदा और नुकसान कब से सोचने लगे? क्या तुमने मालती से दिल लगाने से पहले फ़ायदे के बारे में सोचा? क्या ये सोचा कि क्या मैं गलत कर रहा हूँ, क्या सही कर रहा हूँ? अवधेश कुछ नहीं बोला, उसने शर्म से अपना सिर झुका लिया। सभी की नजरें अवधेश पर जाकर टिक गईं। सभी के मन में एक सवाल था कि अब क्या होगा। वैसे तो मालती भी बहुत ही शर्मिंदगी महसूस कर रही थी, लेकिन बिना बाबा की आज्ञा के एक कदम भी हवेली से बाहर निकालना उसके लिए बहुत मुश्किल था। तभी जमींदार साहब अवधेश की ओर बढ़े और बोले, बेटा अवधेश, जितनी आसानी से तुमने कल बोल दिया था कि तुम मालती से प्यार करते हो, इस बात को मानना मालती के लिए उतना आसान नहीं होगा। क्या तुम सोचते हो तुम्हारे प्यार को मालती ने महसूस किया होगा? लेकिन उसने कभी भी इस प्यार का इजहार नहीं किया, क्योंकि वो जानती है तुम्हारे और उसके बीच का शिक्षा, रहन सहन, जमीन आसमान का अंतर है। वह समझदार है, वह जानती है उसका एक कदम बढ़ाने से इस हवेली की सारी इज्जत मिट्टी में मिल सकती है। सच है बेटा, शायद यही सोचकर वह आज चुपचाप हवेली छोड़कर जा रही थी। अगर मैं समय से नहीं पहुंचता तो अब तक तो वह शायद अपने गांव पहुंच भी गई होती। और तुम कह रहे हो अवधेश बेटा कि इसे जाने दूं? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। जिस लड़की को इस हवेली की इज्जत की इतनी फिक्र है, वह सच में तुमसे बहुत प्यार करती है। मैंने कल रात बहुत सोचा और इसके बाद फैसला किया कि मुझे तुम्हारे और मालती के रिश्ते से कोई आपत्ति नहीं है, बल्कि मुझे खुशी होगी मालती जैसी लड़की इस घर की बहू बनेगी। मालती एक जिम्मेदार, समझदार और तुमसे प्यार भी करती है और एक अच्छे साथी के जो गुण होने चाहिए वो सब मालती में मंजूर गुण है, मौजूद है और मुझे यह रिश्ता मंजूर है। जमींदार साहब की बातें सुनकर अवधेश का चेहरा खुशी से खिल उठा। उसने तुरंत मालती की ओर देखा। मालती अभी भी सिर झुकाकर खड़ी थी। कलावती आगे बढ़ी और उसने जमींदार साहब से कहा, जमींदार साहब, मुझे आपसे इसी न्याय की उम्मीद थी। अब आप ही बताइए कि इतने बड़े आरोप को लेकर मेरी बेटी आखिर कब तक मुंह छिपाती, किस किस को सफाई देती। सच में धन्य है आप जमींदार साहब। जा कलुआ, जमींदार साहब के लिए और अवधेश बाबू के पैर छू। मालती, क्या तुम कुछ नहीं कहोगी? कलावती धीरे से मालती की ओर बढ़ी। मालती अभी भी चुप थी। धनिया और सिया काकी को तो उम्मीद ही नहीं थी जमींदार साहब इस तरह का भी कोई फैसला लेंगे। उनकी तो पूरी बाजी पलटती नजर आ रही थी। अंदर ही अंदर दोनों जलन के कारण सुलग रही थी, लेकिन अब तो कुछ कहना संभव ही नहीं था। कल तक उनके साथ काम करने वाली मालती आज उनकी और इस हवेली की मालकिन बनने वाली थी। सारी बाजी पलट चुकी थी। मालती, कलावती बोली, सुना नहीं तुमने जमींदार साहब ने क्या कहा? चलो जाओ जमींदार साहब के पैर छुओ और अब वह तुम्हारे सही में बाबा बन गए हैं। मालती कुछ नहीं समझ आ रहा था कि वह क्या करे। मैं वह कुछ नहीं बोली। का, जो कलावती बोली, मालती बिटिया, क्या तुम्हें अभी भी कुछ कहना है? तब मालती बोली, हाँ बाबा, मुझे कुछ कहना है। तो जमींदार साहब बोले, हाँ बोलो बिटिया, जो चाहे वो बोल सकती हो, कोई भी बात मन में रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं तुम्हें अपनी बहू मान चुका हूँ। अब तुम्हें वह सब कुछ करने का और करने का अधिकार है जो बेटी अपने पिता से कहती है। और बोलो बेटा, क्या कहना है? मालती बोली, जमींदार साहब, जमींदार बाबा, आज आपने मुझे बहुत इज्जत दी, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। किंतु इतनी बड़ी हवेली की बहू बनकर मैं इतना बड़ा जिम्मेदारियों का बोझ शायद ना उठा सकूंगी, इसलिए मुझे माफ़ कीजिए। आज अपने स्तर की एक लड़की, पढ़ी लिखी खानदानी लड़की को अवधेश बाबू के लिए ढूंढ लीजिए और उनकी शादी करा दीजिए। अवधेश बाबू बोले, मालती बिटिया, मेरा पैंसठ साल का अनुभव कहता है कि अवधेश के लिए तुमसे अच्छी जीवन साथी कोई नहीं हो सकती, बल्कि पिछले एक साल से तुमने हमें जो प्यार अपनापन दिया है उसके लिए हम तुम्हारे आभारी हैं। अवधेश की माँ के जाने के बाद कुछ बहुत कुछ था इस हवेली में जो बिखर गया था, तुमने उसे एक साल में संभाल दिया बिटिया, पूरी ईमानदारी के साथ। और अब मैं चाहता हूँ तुम इस घर की बहू बनकर सारी जिंदगी इस घर को संभालो। और इसे भी जमींदार साहब ने अवधेश की ओर इशारा करते हुए कहा, जमींदार साहब, हमारी बिटिया बहुत भोली है, कलावती कहने लगी, और वह बहुत अच्छी भी है, कभी भी आपको शिकायत का मौका नहीं देगी। कलावती को तो मानो पौ बारह हो गई थी, वह तो हंस रही थी। और जमींदार साहब के लिए बोली, कलावती चलो जाओ और बाबा के पैर छुओ। मालती मालती ने वहां उपस्थित लोगों पर नजर डाली, सभी उसे देखकर मुस्कुरा रहे थे। मालती आगे बढ़कर उसने जमींदार बाबा के पैर छू लिए।
जमींदार साहब ने कहा, खुश रहो बिटिया, सुखी रहो। जमींदार साहब ने मालती को आशीर्वाद दिया और बोले, तो फिर शादी तय हुई, बहुत जल्दी शुभ मुहूर्त देखकर अवधेश और मालती का विवाह संपन्न करा दिया जाएगा। सभी लोग शादी की तैयारियां कीजिए, अपने अवधेश की शादी बड़ी धूमधाम से होगी। सभी लोग अभी से शादी में लग जाइए। इतना कहकर जमींदार बाबा अपने कमरे में चले गए। शीला काकी और धनिया और कन्हैया भीतर ही भीतर जल भुन गए थे। उन्हें बहुत जलन महसूस हो रही थी, किंतु अब तो मालती उनकी मालकिन बनने वाली थी, इसलिए उन्होंने मालती की चापलूसी करना ही सही समझा और मालती को बधाइयाँ देने लगे। कहने लगे, मालती मुबारक हो, अब तुम हमारी मालकिन हो जाओगी और अब तुम्हारा ही हुक्म पूरी हवेली पर चलेगा, हर तरफ सिर्फ तुम्हारी जय जयकार होगी। मालती बोली, नहीं शीला काकी, आप इस तरह क्यों सोचती हो? आप मेरे से उम्र में बड़ी हो, हमारी बुजुर्ग हो, हम हम आपके बताए रास्ते पर ही तो चलेंगे। आप मुझे बताना और मैं उस रास्ते पर चलूँगी। मैं तो यहाँ पर एक नौकरानी की तरह ही काम कर रही थी, लेकिन अब जमींदार बाबा के फैसले के बाद मुझे माँ की तरह ही सब कुछ हवेली में संभालना है और माँ को तो आपसे ज़्यादा भला कौन जानता होगा। आप तो माँ के बहुत करीब थी, इसलिए आप बताएं कि उनके रास्ते पर मुझे कैसे चलना है। आप तो उनको बहुत अच्छे से जानती थी। उधर कलावती ने जल्दी से अपनी पोटली उठाई और कलुआ से बोली, कलुआ जल्दी से सामान अपने कमरे में वापस ले चलो। और कलुआ ने भी कलावती की बात को मानते हुए सारा सामान उठाने उठाकर जो अपने कमरे में रखने लगा। तो कन्हैया बोला, अरे कलावती बहन, तुम क्यों परेशान हो रही हो? मैं हूं ना, ला छोड़ो, सब सामान मैं रख कर आता हूँ। कलावती ने वहीं सारा सामान छोड़ दिया और कलुआ का हाथ पकड़कर अपने कमरे की ओर बढ़ गई। तो कन्हैया कहने लगा, चलो धनिया, हम सारा काम करते हैं, अभी बहुत सारा काम बाकी है। धनिया बोली, हाँ शीला काकी, अब तो शादी तक एक घड़ी की भी फुर्सत नहीं मिलेगी, अब तो सारा काम हमें ही करना पड़ेगा। धनिया और शीला काकी भी रसोई की तरफ बढ़ गईं। सबके जाते ही मालती ने चैन की लंबी सांस ली। उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कान तैर रही थी और वो धीरे से बोली, तो अवधेश बाबू, आपने भी बाजी मार ही ली। लेकिन तभी पीछे से आवाज आई, लेकिन जीत तो हमारे प्यार की हुई मालती। आवाज सुनकर मालती घबरा गई। उसने पलटकर देखा तो सामने अवधेश बाबू मुस्कुरा रहे थे। मालती बोली, अवधेश बाबू आप? तो अवधेश कहने लगा, हाँ मैं गया ही कहाँ था, मैं तो यहीं हूँ, तुम्हें देखा ही नहीं, तो तुम कब से अपने विचारों में खोई हुई हो।
अवधेश की बातें सुनकर मालती शर्मा गई और वहां से चली गई। अवधेश भी जाती हुई मालती को दूर तक देखता रहा। मन ही मन वह केशव का धन्यवाद अदा कर रहा था। कल शाम को अगर केशव ने जमींदार बाबू को नहीं समझाया होता तो शायद आज उसकी और मालती की विवाह की बात पक्की नहीं हुई होती। अवधेश अब केशव के पास जा पहुंचा और बोला, केशव भैया, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आज तुम नहीं होते तो शायद पिताजी को मनाना बहुत मुश्किल था। तो केशव कहने लगा, नहीं नहीं अवधेश बाबू, यह तो मेरा फर्ज था। इस हवेली को मालकिन जैसी कोई दूसरी मालकिन मिल जाए, इससे अच्छी और क्या बात होगी। और सच पूछो तो अवधेश भैया, मालती में वो सारे गुण हैं जो बड़ी मालकिन में थे, इसलिए मुझे ऐसा लगा कि मालती से ज़्यादा अच्छी कोई लड़की आपकी जीवन साथी हो ही नहीं सकती। बस इसलिए मैंने एक छोटा सा प्रयास किया ताकि इस हवेली को एक अच्छी मालकिन मिल सके। अवधेश बाबू कहने लगे, सही कहा केशव भैया तुमने, वाकई में मालती बहुत अच्छी लड़की है। केशव भैया, अवधेश बाबू ने कहा, मेरे लिए पिताजी शादी के लिए तो राजी हो गए हैं और बहुत जल्द मेरी शादी मालती से हो भी जाएगी। तो केशव कहने लगा, अच्छा अच्छा भैया, बहुत बहुत मुबारक हो। फिर अवधेश कहने लगा, और वह दिन भी आ गया जब धीरे धीरे बीत गया और जब जो हवेली को दुल्हन की तरह से सजाया गया। जमींदार साहब सभी रिश्तेदारों को उन्होंने बुलाया था और सभी रिश्तेदार आए हुए थे, जिनमें अवधेश की दो बुआ, तीन मौसी और एक मामी खास थी। मौसी और मामी को इस शादी से कोई आपत्ति नहीं थी। वो तो बस यही सोचकर खुश थी कि अब उनके जीजाजी यानी जमींदार साहब को नौकरों पर आश्रित रहना नहीं पड़ेगा। लेकिन अखिलेश बाबू की दोनों बुआओं में को जो एक नौकरानी का बहू बनाना बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था। अवधेश की बुआ जो सुनैना बोली, क्यों अवधेश, दुनिया में क्या लड़कियों का इतना काल पड़ गया था? अरे इतनी ही जल्दी थी तो मुझसे कह दिया होता, हम तुम्हारे लिए चांद सी बहू लेकर आते। अवधेश चुप रहा। तभी उसकी दूसरी बुआ साधना बोली, साधना ने भी जो जो सुनैना के सुर में सुर मिलाया और बोली, आज अगर भाभी जिंदा होती तो दीदी इस शादी को कभी मंजूरी नहीं देती। ये तो भैया की मजबूरी थी कि इसे बहू बनाया। अवधेश की जिद के आगे उनकी एक नहीं चली होगी, क्योंकि अवधेश, मैं सही कह रही हूँ ना बेटा? अवधेश ने कहा, ऐसा नहीं है बुआ जी, मालती बहुत ही सीधी और सच्ची लड़की है। देखना वो आप लोगों का कितना मान सम्मान करेगी। कुछ दिन में आप भी उसे पसंद करने लगोगी। तभी उसकी बुआ की लड़की आई और वो कहने लगी, अम्मा, जब भैया और मामा जी को इस शादी से कोई आपत्ति नहीं है तो आप लोग ऐसी बातें क्यों कर रही हो? अगर अवधेश भैया ने मालती को पसंद किया है तो मालती वाकई में बहुत अच्छी होगी। तो वे कहने लगी, हाँ तुम्हारी भाभी बहुत अच्छी है। और वह कहने लगा अवधेश, हाँ बहन तुम्हारी भाभी बहुत अच्छी है। तो उसके बुआ की लड़की ने कहा, हाँ भैया मैंने उन्हें दूर से देखा है। शाम हुई, हवेली में बहुत ही धूमधाम से मालती और अवधेश का विवाह संपन्न हुआ। सभी लोग जमींदार साहब की इस कदम की भूरी भूरी प्रशंसा कर रहे थे। प्रशंसा वाला तो काम ही था। जमींदार साहब ने मालती को अपनी घर की बहू बनाकर यह साबित कर दिया था कि शादी विवाह जैसे रिश्तों में धन दौलत और रुतबे का कहीं कोई जगह नहीं होती। जीवन एक सुखी जीवन के लिए एक अच्छे जीवन साथी का होना अत्यंत आवश्यक है और यह अच्छा जीवन साथी किसी भी स्तर का हो सकता है। शादी के बाद जमींदार साहब ने मालती और उसकी माँ कलावती को पूरे सम्मान के साथ सबसे मिलवाया और फिर कुछ दिन साथ रहने के बाद सभी लोग अपने अपने घर लौट गए। बहुत कम दिनों में ही मालती और जो अवधेश की बुआ की लड़की थी, जो दोनों सखी बन गईं। और जाते जाते अवधेश की बुआ की लड़की ने मालती को अपनी शादी में आने के लिए आमंत्रित किया। मालती और अवधेश की शादी के बाद तो कलावती और कलुआ के हालात ही बदल गए। अब वह इस हवेली में मालकिन की माँ थी और उसका अलग ही सम्मान हो रहा था। पूरे राजसी ठाट बाट हो गए थे। हवेली के सारे नौकर चाकर उनकी बात मानते थे। वही होता है जो कलावती कहती। क्या खाना बनना है, कौन सा काम कौन करेगा, यह सब कलावती ही बताती। लेकिन इतनी बड़ी हवेली की बहू बनने के बाद भी मालती का स्वभाव बिल्कुल नहीं बदला। वह सभी के साथ वह पहले की तरह ही पेश आती थी। अब जमींदार बाबा के प्रति उसका सम्मान और अधिक बढ़ गया। वो अपने बाबा की छोटी से छोटी बात का ख्याल रखती, उन्हें कभी भी शिकायत का मौका नहीं देती। और अवधेश तो दिन रात उसके प्यार में ही पागल था। और इस तरह देखते देखते मालती और अवधेश की शादी को दस साल बीत गए। अब मालती दो बच्चों की माँ बन गई थी। कलुआ की भी शादी हो गई थी। उसकी पत्नी बहुत समझदार थी और कलावती के स्वभाव में आज भी कोई सुधार नहीं आया था। उसकी बहू संगीता उसके कठोर स्वभाव से सबसे ज्यादा दुखी रहती थी। मालती तीसरी बार माँ बनने वाली थी। सबकी यही इच्छा थी कि इस बार मालती को बेटा हो जाए। आखिर इतनी बड़ी संपत्ति को एक बारिश भी तो चाहिए। ऐसा नहीं था कि हवेली में बेटा बेटी में कोई फर्क था, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं था। बेटियों को भी बेटों के समान ही समझा जाता था। मालती और अवधेश भी अपनी बेटियों का पूरा पूरा ख्याल रखते थे।
बड़ी बेटी कामनी ने स्कूल जाना शुरू कर दिया था। उसकी शिक्षा का प्रबंध एक अच्छे स्कूल में किया गया था और अवधेश घर पर भी उसे स्वयं भी पढ़ाते ताकि उसकी शिक्षा में कोई कमी न रह जाए। दूसरी बेटी चंचल ने जो अभी स्कूल जाना शुरू नहीं किया था, वह बहुत ही स्वभाव से भी चंचल थी, किंतु समझदारी में वह कामनी से कम नहीं थी। मालती की शादी के कुछ दिनों के बाद ही शीला काकी एक हल्के से बुखार में चल बसी। तब से मालती ने रसोई स्वयं संभाल ली थी। धनिया का काम झाड़ू पोछे तक ही सीमित रह गया। कलावती का रुआब किसी महारानी से कम नहीं था। हर समय सब पर हुकूमत चलाती। कलावती को हर समय बस एक ही चिंता सताती, उसकी बहू संगीता के कोई संतान नहीं थी। शादी के पाँच साल हो चुके थे, लेकिन अभी तक संगीता की गोद सूनी थी और इस चिंता में वह अक्सर संगीता को ताने देकर सुनाया करती। पता नहीं, कलावती कहती अपनी बहू से, किस घड़ी में इस मनहूस को ब्याह कर लाई थी। पाँच साल हो गए शादी को, लेकिन अभी तक पोते का मुंह नहीं देखा। लगता है बुढ़ापा यूं ही कट जाएगा और एक दिन मैं इस दुनिया से बिना पोते का मुंह देखे ही चली जाऊंगी। संगीता कहती, माँ ऐसा क्यों कहती हो, यह कोई अपने हाथ की बात तो नहीं है, और फिर कौन से ज़्यादा दिन हुए हैं, अभी पाँच साल ही तो हुए हैं, हो जाएंगे बच्चे, भगवान की जब मर्जी होगी तो। लेकिन संगीता को सास उसे ताने दिए बिना नहीं रहती। मालती भी अपनी माँ को समझाती, माँ संगीता कितनी अच्छी है, उसे ताने मत दिया करो। लेकिन मालती कभी नहीं सुधरती। संगीता कहती, कोई बात नहीं दीदी, अब तो मुझे माँ के ताने सुनने की आदत पड़ गई है, सब कुछ सुनते रहने में मुझ पर कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन संगीता की आंखों में आंसू आ जाते थे। तभी कलुआ आ गया और बोला, क्या हो रहा है माँ? तो वह कहने लगी, कलावती होना क्या है, बस वही, ये ननंद भाभी मिलकर हर समय मुझे खरी खोटी सुनाती रहती हैं, इनको तो कोई सही बात भी बोलो तो गलत नजर आती है। कलावती बहुत गुस्से में कलुआ से कहने लगी। तो कलुआ ने मालती से पूछा, क्या हुआ दीदी, आखिर माँ इतनी नाराज क्यों है? तो मालती बोली, कुछ नहीं कलुआ, तो इन घरेलू बातों को लेकर परेशान मत हो, यह बता खेती बाड़ी का काम कैसा चल रहा है? कलुआ बोला, सब ठीक चल रहा है दीदी, इस बार गेहूं की फसल भी बहुत अच्छी हुई है। तो मालती बोली, अच्छा बहुत अच्छी बात है, क्या तेरे जीजाजी नहीं आए हैं? तो वह कहने लगा कलुआ, नहीं वे थोड़ी देर रुक गए हैं, आज खेत पर मजदूरों को हिसाब जो देना था। मालती बोली, अच्छा अच्छा। कलुआ ने कहा, दीदी क्या बाबा ने खाना खा लिया? तो मालती बोली, हाँ कलुआ, उन्होंने अभी अभी खाना खाया है और अब खाना खाकर सो रहे हैं। तो कलुआ बोला, दीदी अब उनकी उम्र हो चली है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा आराम की ज़रूरत है।
तो मालती बोली, कलुआ तुम अपने जीजा जी को किसी का यूं ही साथ देते रहो, अपने जीजा जी का यूं ही साथ देते रहो तो ठीक रहेगा। उनको तुम्हारे सहारे की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि अब बाबा की उम्र हो रही है, वह खेती बाड़ी का काम अकेले नहीं संभाल सके। अब उनको सारी जिंदगी काम करने के बाद अब आराम की जरूरत है, अब उनका शरीर साथ नहीं देता है। कलुआ कहने लगा, सही कहा दीदी, बहुत एहसान है बाबा के हमारे ऊपर, आज हम जो भी हैं उन्हीं के कारण हैं। मालती कलुआ की बात सुनकर मुस्कुरा दी और संगीता से बोली, संगीता जाओ कलुआ के लिए थाली लगाकर ले आओ, सुबह का निकला है, दोपहर हो गई है, भूखा होगा। संगीता रसोई की ओर चली गई और बोली, ठीक है दीदी। और पीछे से कलावती भी संगीता के पास जा पहुंची और बोली, हुक्म चला चलाना तो कोई इस महारानी से पूछो, मालती से सीखे कोई कि कैसे हुक्म चलाता है। तो संगीता कहने लगी, माँ इसमें हुक्म वाली क्या बात है, अपने पति को ही तो खाना दे रही हूँ, आपको तो खुश होना चाहिए। कलावती संगीता की बात सुनकर सकपका गई, उसे संगीता से ऐसे जवाब की उम्मीद नहीं थी। तो कलावती ने बोली, हाँ तुझे तो उसकी हर बात अच्छी लगती है, तेरी मुट्ठी में पैसा जो भरे रह, भरती रहती है। संगीता कुछ नहीं बोली और खाने की थाली लेकर चली गई। कुछ देर बाद अवधेश और कामनी भी घर आ गए और वह कहने लगी, मालती अरे आज हमारी बेटी अपने पिताजी के साथ आई है। तो कामनी कहने लगी, हाँ अम्मा, अब हम अपनी बस से नीचे उतरे तो पिताजी नजर आ गए, बस हम इनके साथ आ गए। अम्मा चंचल कहाँ है? माल कामनी ने पूछा। तो कहाँ जो मालती कहने लगी, बेटा चंचल बाबा के पास है, चलो तुम पहले खाना खा लो और संगीता जाओ दोनों लोगों के लिए खाना लगा दो। संगीता ने कलावती की ओर देखा और रसोई में चली गई। तो वह कहने लगी, नहीं अम्मा। कामनी कहने लगी, मैं चंचल को अपने साथ लेकर आती हूँ, फिर दोनों साथ में खाएंगे। मालती कहने लगी, ठीक है सुनो, आ, आप जो हाथ मुंह धो लो। वह अवधेश से कहने लगी, संगीता खाना लेकर आ रही है। तो अवधेश ने मालती से पूछा, मालती तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? तो मालती बोली, हाँ आप चिंता ना करो, सब ठीक है। अभी अवधेश और मालती बात ही कर रहे थे कि कामनी दौड़ती हुई आई और बोली, अम्मा बाबा गुस्सा है क्या? तो मालती बोली, नहीं तो भला क्यों गुस्सा होने लगे बाबा? तो वह कहने लगी, बाबा कुछ बोल नहीं रहे अम्मा। तो मालती बोली, बिटिया वो सो रहे होंगे। तो कामनी बोली, नहीं अम्मा चलो दे चलकर देखो बाबा की आंखें तो खुली हैं, चलो हम तुम्हें पिताजी के पास लेकर चलते हैं। मालती हमारा खाना पिताजी के कमरे में ले आओ, अवधेश ने कहा, और उनसे फसल के विषय में भी बात करनी है। मालती बोली, ठीक है। अवधेश जब पिताजी के कमरे में पहुंचा तो उनकी चीख निकल गई। मालती जल्दी आओ, देखो पिताजी को क्या हो गया है। कामनी भी कमरे से बाहर मालती की ओर भागी, साथ में चंचल भी थी।
अम्मा, पिताजी बुला रहे हैं। कामनी ने जल्दी से मालती से कहा, बाबा को कुछ हो गया है। इतना सुनकर मालती के हाथों से खाने की थाली छूट गई और वो बेहताशा अपने बाबा के कमरे की ओर भागी। कलावती कलुआ और संगीता सभी लोग घबरा गए। मालती कमरे में पहुँची तो उनके हाथ पांव फूल गए। वो घबरा कर बोली, कलुआ जल्दी डॉक्टर को बुलाओ। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए। कामनी और चंचल का तो रो रो कर बुरा हाल था। संगीता उन्हें संभालने में और समझाने में लगी हुई थी। मालती और अवधेश के बाबा तो जो पैरों को, जो बाबा के पैरों को रगड़ रहे थे, कोई हाथों को रगड़ रहा था, लेकिन बाबा का शरीर पूरी तरह ठंडा पड़ चुका था। सभी लोग मनी मन बहुत भयभीत हो रहे थे। वहीं पास खड़ी कलावती सब कुछ देख रही थी। वह भी घबराई हुई थी और समझ चुकी थी कि जमींदार बाबू नहीं रहे। तभी धनिया पानी लेकर आ गई और बोली, छोटे मालिक, जमींदार साहब के मुंह पर पानी के छींटे मारिए, शायद वो होश में आ जाएं। तो कन्हैया ने धीरे से कहा, नहीं धनिया, मुझे अब कोई उम्मीद नहीं दिखाई दे रही। तभी कलुआ पास के एक डॉक्टर को लेकर आ गया। डॉक्टर ने जमींदार बाबू को देखते ही कहा, अब यह इस दुनिया में नहीं रहे, किसी तरह की भी कोशिश व्यर्थ है, क्योंकि अब यह हम सबको छोड़कर जा चुके हैं। इतना सुनकर मालती तो जो रोने लगी और वह कहने लगी, आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? अभी थोड़ी देर पहले तक तो बाबा बिल्कुल ठीक थे, उन्होंने खाना भी खाया, कितने आराम से उन्हें मैं यहाँ सोता हुआ छोड़कर गई थी, और आप कह रहे हैं बाबा इस दुनिया में नहीं रहे। डॉक्टर साहब, एक बार अलग हाथ लगा के देखिए, अलग से चेकअप कीजिए, ऐसा नहीं हो सकता, मेरे बाबा को कोई बीमारी नहीं थी डॉक्टर साहब। डॉक्टर ने मालती का दिल रखने के लिए जमींदार बाबा के जो सीने में चेकअप किया, नब्ज पकड़ी और फिर बोले, बहू कोई फायदा नहीं, जमींदार साहब अब इस दुनिया से जा चुके हैं और इस बात को अब तुम स्वीकार कर लो। डॉक्टर साहब की बात सुनकर मालती वहीं चीख मारकर बेहोश हो गई। सभी की आंखों में आंसू थे। अवधेश अपने पिता के पैरों पर झुककर रोने लगा। पूरी हवेली में कोहराम मच गया। सब कुछ इतना अचानक हुआ कि किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। धनिया और संगीता मालती को होश में लेकर लाने के लिए पानी के छींटे मारने लगी और उसको ले जाकर उसके कमरे में लिटा दिया। आखिर मालती माँ बनने वाली थी। ऐसी स्थिति में अधिक रोना और अधिक चिंता करना मालती और उसके बच्चे के लिए खतरनाक साबित हो सकता था। देखते ही देखते थोड़ी देर में हवेली में लोगों का जमघट लग गया। सभी की आंखों में एक ही दुख था, आंसू थे। जमींदार साहब थे ही इतने अच्छे कि उनके जाने से हर कोई दुखी था। जमींदार साहब चले गए और अपने पीछे छोड़ गए एक खालीपन। आज जो मालती को महसूस हो रहा था कि जैसे उसके अपने बाबा उसे एक बार फिर से छोड़कर चले गए। बाबा के जाने के बाद जमींदार बाबा ने कभी भी उसे अपने बाबा की कमी महसूस नहीं होने दी थी और फिर पूरी, पूरी विधि विधान के साथ जमींदार बाबा का अंतिम संस्कार कर दिया गया। सभी को इस बात का दुख था कि जमींदार साहब जो अपने पोते का मुंह नहीं देख पाए और जल्दी चले गए। लेकिन ये अपने हाथ में तो नहीं था, यही सोचकर मालती और अवधेश ने भी सब्र कर लिया। जमींदार साहब के जाने के पाँच महीने बाद मालती ने एक बहुत ही प्यारे से बेटे को जन्म दिया। देखने में हूबहू बिल्कुल अपने दादा की तरह था। नाम रखा गया जो उसका बहुत ही सुंदर जीवन। जीवन के आने से हवेली में खुशियां फिर से लौट आईं। सबके चेहरे पर हंसी आ गई। सभी को यही लगा कि जमींदार साहब वापस आ गए, बहनों को भाई मिल गया, हवेली को वारिस। फिर सब कुछ पहले की तरह से चलने लगा। समय अपनी रफ्तार से चल रहा था, लेकिन कहते हैं ना, सुख की घड़ी में समय की रफ्तार तेज महसूस होती है, बिल्कुल ऐसा ही था। देखते ही देखते जीवन दस साल का हो गया। अपनी दोनों बहनों का लाडला, माता पिता का दुलारा जीवन बहुत संस्कारी था। घर में सभी की बात मानता और सभी की मान मान सम्मान करता। घर में सभी की आंखों का तारा था जीवन। समय थोड़ा और आग, आगे बढ़ा। जीवन अब धीरे धीरे समय बीता तो जीवन पंद्रह साल का हो गया। पढ़ाई में बहुत ही अच्छा था, किंतु उसका ध्यान अपनी खेती बाड़ी की तरफ ज्यादा था। अपने पिताजी के साथ अक्सर खेतों में जाता, हर फसल के बारे में जानकारी लेता। अवधेश भी यही चाहते थे कि जीवन पढ़ाई लिखाई करके शिक्षित तो हो, किंतु गांव में रहकर अपनी खेती को संभाले और बुढ़ापे का सहारा बने। इसलिए उन्होंने जीवन को पढ़ने के लिए शहर नहीं भेजा और अपने पास रखकर ही उसे अच्छी शिक्षा दी। जीवन भी जैसे जैसे बड़ा होता जा रहा था, खेती बाड़ी में उसकी दिलचस्पी बढ़ती जा रही थी। उधर चंचल और कामनी बड़ी हो चुकी थी। का जो मालती को उनकी शादी की चिंता सताने लगी थी। कलावती बहुत बूढ़ी हो चुकी थी, धनिया से भी काम नहीं होता था, इसलिए दोनों सारा समय बातचीत में समय बिता देती थी। दूसरे नए नौकर भी आ गए थे। वैसे तो कलावती को किसी चीज की कमी नहीं थी, परंतु उसे एक ही दुख था, वह उसको आज भी था कि उसकी बहू संगीता के कोई औलाद नहीं थी। इस बात को लेकर संगीता और कलुआ भी दुखी रहते थे, किंतु कलुआ हमेशा संगीता को यही समझाता कि कामनी, चंचल और जीवन भी तो हमारे ही बच्चे हैं। आखिर उन्होंने तो कलुआ और संगीता को मामा मामी से बढ़कर प्यार दिया है, उन्हें कभी एहसास ही नहीं होने दिया कि वह उनके अपने बच्चे नहीं हैं। संगीता के रहते का मालती भी पूरी तरह निश्चित थी, या यूं कहा जाए कि मालती बच्चों को जो मालती के बच्चों को जो संगीता ने ही पाला था। लेकिन कलावती को यह बात फूटी आंख नहीं सुहाती थी। वो और धनिया सारा दिन मालती की बेटियों की बुराई में लगी रहती। मालती और कलुआ ने कलावती को कई बार समझाने की कोशिश की कि वो धनिया के साथ मिलकर ऐसी ओछी हरकतें ना करें, लेकिन कलावती पर कोई फर्क नहीं पड़ता। उसे कामनी और चंचल में कमियां निकालने में बहुत मजा आता था। उसे मालती की बेटियां फूटी आंख नहीं सुहाती थीं।
कामनी की उम्र अब बीस वर्ष हो चुकी थी। देखने में बेहद खूबसूरत कामनी के लिए अवधेश और मालती ने एक अच्छे वर की तलाश कर दी। तब कलावती ने धीरे से कहा, देख धनिया, कैसे खा खा कर मोटी हुई जा रही है। थोड़ा सा पढ़ लिख क्या लिया, खुद को कहीं की राजकुमारी से कम नहीं समझती। धनिया बोली, सही कहा बहन, वैसे एक बात बताऊं आपको, देखकर इसका ना छत्तीस कोने मुंह बन जाता है मेरा तो। वहीं पास खड़ी चंचल सब सुन रही थी। वह जोर से चिल्लाकर बोली, कामनी दीदी, नानी जी ने आपको मोटी कहा। कामनी दीदी, नानी जी और धनिया काकी ने आपको मोटी कहा। हे भगवान, ये लड़की के कान तो मेरी तरफ ही लगे रहते हैं। कलावती ने जो झट से धनिया से कहा, तो मैं तो इसे कुछ नहीं कहती, कलावती ने कहा। तो कामनी जो चंचल की बात को अनसुना करके वहां से चली गई, कहने लगी, रहने दे चंचल, कोई नहीं। और उसके बाद जब वो कहने लगी, अम्मा, कामनी जो अब बड़ी तो हो चुकी थी, और मालती ने जो कामनी के पास अपनी कलावती माँ के पास आकर कहा, अम्मा तुमको कितनी बार समझाया है, कलावती अब बड़ी हो चुकी है, उसे इस तरह मत बोला करो। तो माँ वह कहने लगी कलावती, नहीं मालती बिटिया, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। तो चंचल बोली, माँ मैं कभी झूठ नहीं बोलती, वो तो अच्छा हुआ कि कामनी दीदी अभी अभी बाजार चली गई, शायद उन्होंने भी सुना नहीं था, नहीं तो वो बहुत दुखी होती। और यह धनिया, इतनी उम्र हो चुकी है इसकी, अब तो ये समझदार हो जाओ। जो मालती जो धनिया को भी समझाने लगी। तो धनिया बोली, जी बहू जी, वो तो धनिया जो संगीता के पास रसोई में चली गई, क्योंकि संगीता अकेली लगी हुई थी। और धनिया बिना कुछ बोले रसोई की ओर चली गई। और धनिया के जाते ही मालती ने कलावती से कहा, अम्मा, धनिया के साथ रहकर अपनों की बुराई में आपको बड़ा मजा आता है, ये चीज़ आपको शोभा नहीं देती। आप मेरी अम्मा हैं, इस हवेली की मालकिन की अम्मा, तो आप अपने पद की गरिमा को बनाए रखें। कलावती को समझ नहीं आया कि वो क्या कहे, वह वहां से उठकर चुपचाप चली गई। तो यह कोई बात नहीं थी। हर दूसरे दिन कलावती बड़बड़ाने लगी, कुछ ना कुछ जरूर होता है जो मालती के दिल को दुखी कर जाता, क्योंकि कलावती कुछ ना कुछ ऐसा करती थी। वैसे तो मालती का स्वभाव उससे जो कलावती से परिचित थी, किंतु मालती चाहती थी कि उसके बच्चों को नानी का भरपूर प्यार मिले, लेकिन हर तरह की कोशिश के बाद भी मालती और बच्चों के हाथ निराशा ही लगती थी, जो कलावती बच्चों को बिल्कुल प्यार नहीं करती थी। कामनी पढ़ी लिखी थी और सुंदर भी थी, इसलिए अवधेश और मालती को उसके लिए वर ढूंढने में ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई और बहुत ही जल्दी उन्होंने मालती के लिए एक शिक्षक वर की तलाश कर ली। इंटर कॉलेज में पढ़ाने वाले सत्य प्रकाश जी का विवाह कामनी के साथ संपन्न हो गया। शादी में अवधेश की बुआ की बेटी जो मालती की सखी थी वो भी आई, साथ में उसका बेटा जो रोहन भी आया। रोहन और जीवन लगभग एक ही उम्र के थे, इसलिए वे दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए। ससुराल के रिश्तों के नाम पर मालती के लिए सखी, जो उसके बुआ की लड़की थी, उससे ज़्यादा करीबी कोई नहीं था। अवधेश और मालती ने कामनी की शादी बहुत धूमधाम से की। कामनी विदा होकर अपने घर चली गई। अब कामनी अपने ससुराल में बहुत खुश थी। अब चंचल का नंबर था, लेकिन अवधेश और मालती ने चंचल का विवाह भी दो तीन साल तक नहीं करने की इच्छा की कि वे चाहते थे कि कामनी की तरह चंचल भी अच्छे से पढ़ाई कर ले, उसके बाद उसके लिए वर की तलाश की जाए। उधर कुछ दिनों से एक दिन अचानक, अरे मालती ने कहा, अरे सखी तुम यूं अचानक? उस जो अवधेश की बुआ की लड़की आई, मालती ने दरवाजे पर खड़े खड़े ही पूछ लिया, अरे सखी, और उसके साथ उसका बेटा रोहन भी था। तो सखी कहने लगी, क्यों भाभी, मेरा आना अच्छा नहीं लगा? तो मालती बोले, अरे नहीं नहीं सखी, ऐसी बात नहीं है, दरअसल यूं अचानक देखकर मैं थोड़ी सी जो हैरान रह गई हूँ, सब ठीक तो है ना? तो सखी बोली, हाँ हाँ सब ठीक है, बस आपसे मिलने का मन किया इसलिए चले आए। तो रोहन ने भी कहा, मामी जी जीवन नहीं है क्या? तो मालती ने बड़े प्यार से कहा, रोहन बेटा जीवन अभी स्कूल गया है। और वो बोला कि चंचल दीदी? तो कहने लगे, चंचल दीदी भी कॉलेज गई है। तो अच्छा अभी सभी सभी थोड़ी देर में आ जाएंगे। और जो मालती ने सखी को बैठाया और कहा कि मैं तुम्हारे लिए चाय बना कर लाती हूँ। तो रोहन बोला, मामी मुझे तो भूख भी लगी है। तो मालती बोली, हाँ रोहन अभी खाना बनने में थोड़ा समय है, तब तक तुम चाय पियो। तो वह बोला, ठीक है मामी। और फिर थोड़ी देर में चंचल और जीवन भी स्कूल से घर वापस आ गए। जीवन को देखकर तो रोहन को बहुत ही खुश हुआ। अरे जीवन ने बोला, अरे रोहन तुम यहाँ? वह भी बोला, जीवन तुम कैसे हो? तो वह बोला, मैं ठीक हूँ भाई, और चंचल दीदी आप कैसी हैं? तो वह बोला, मैं भी ठीक हूँ भाई, और कैसे आना हुआ? तो वह रोहन कहने लगा, कुछ नहीं दीदी, बस अम्मा आ रही थी मिलने के लिए, तो मैं भी अम्मा के साथ आ गया। तो वे बोले, अच्छा किया, चलो हमारे कमरे में चलते हैं, वहीं पर बात करेंगे। जीवन और रोहन दोनों कमरे में चले गए। रोहन के जाते ही जो सखी कहने लगी, भाभी मैं आपसे एक बहुत बड़ी मदद मांगने आई हूँ, मुझे आशा है आप बिल्कुल निराश नहीं करेंगी। तो मालती बोली, अच्छा कैसी मदद सखी, क्या बात है, खुलकर बोलो, तुम मेरी सहेली हो। तो सखी बोली, भाभी मैं चाहती हूँ आप रोहन को अपने पास यहीं पर रख लो और यहीं से इसकी पढ़ाई का पूरा प्रबंध करो। मालती कहने लगी, पर ऐसा क्या हुआ?
तो सखी बोली, भाभी, दरअसल इनके पिताजी को शराब की लत लग चुकी है। वे रात दिन शराब के नशे में धुत रहते हैं। मैंने उनको बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन वे समझने को तैयार ही नहीं है। मेरी तो एक नहीं सुनते। और अब मैंने महसूस किया है कि धीरे धीरे रोहन भी उन्हीं की तरह होता चला जा रहा है। बात नहीं मानता मेरी एक भी, और अब इसका मन पढ़ाई में भी नहीं लगता। हर समय अपने पिताजी के ही जो नक्शे कदम पर चलने का प्रयास करता है। यहाँ तक कि उसने कभी कभी शराब को भी पीना शुरू कर दिया है। सखी कहने लगी, भाभी, मैं चाहती हूँ और मैं जानती भी हूँ, इस हवेली में बुरी आदतों का कोई स्थान नहीं है। जीवन भी देखो कितना संस्कारी है। मालती कहने लगी, नहीं नहीं सखी, ऐसा तो रोहन का स्वभाव नहीं है। रोहन तो बहुत ही अच्छा समझदार लड़का है। तो सखी कहने लगी, आपकी बात सही है भाभी, और इसलिए हम चाहते हैं कि रोहन अपने शराबी पिता की परछाई से दूर आपके आंचल में रहकर बड़ा हो। हो सकता है अपने इकलौते बेटे से दूर रहकर रोहन के पिता को उसकी गलतियों का एहसास हो जाए। मालती बोली, सखी, क्या तुम्हें कोई और परेशानी भी है? तो सखी कहने लगी, नहीं भाभी, मुझे कोई और परेशानी नहीं है, बस रोहन के भविष्य की चिंता रहती है। भागी, भाभी, अगर आप भैया से पूछना चाहें तो पूछ लीजिए। मालती कहने लगी, अरे ऐसी कोई बात नहीं है, इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं है कि बल्कि मेरे और जीवन को तो एक छोटा भाई और साथ में मिल जाएगा। तीनों बच्चे हवेली में खेलते पढ़ते एक साथ कैसे बड़े हो जाएंगे पता भी नहीं चलेगा। तुम निश्चिंत रहो सखी, यहाँ रोहन को कोई परेशानी नहीं होगी। बस जो सखी यही तो सुनना चाहती थी। वह बोली, भाभी बहुत बहुत धन्यवाद, मैं निश्चिंत हो गई हूँ। ठीक है भाभी, अब मैं चलती हूँ। तो मालती कहने लगी, अभी रुको सखी, तुम्हारे भैया खेतों से आते होंगे, उनसे मिलकर जाना। सखी बोली, लेकिन भाभी जी उधर वह कहने लगी, नहीं नहीं, मिलके ही जाना। और उधर जीवन के कमरे में जो रोहन जीवन से कहा, पता है मैं तुम्हारे साथ यहीं रहकर पढ़ूंगा, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। अम्मा हमें यहाँ पर छोड़ने आई है और मामी से बात करके मेरा भी यहीं स्कूल में एडमिशन करा देगी। रोहन की बात सुनकर जीवन बोला, अच्छा हम तीनों साथ रहेंगे। चंचल भी हंसकर कहने लगी, ये तो बहुत अच्छी बात है। शाम को जब अवधेश खेतों से लौटा तो मालती ने सारी बात अवधेश को बताई। तो वह कहने लगा, अवधेश तुम्हारी बात तो सही है मालती, सखी मेरी लाडली बहन है, किंतु कहीं ऐसा ना हो उसकी संगत का असर हमारे जीवन पर भी पड़े। तो मालती कहने लगी, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, रोहन दिल का बुरा नहीं है, उसकी आदतों में कोई बुराई नहीं आएगी। यही सोचकर सखी ने उसे यहाँ छोड़ने का फैसला किया है। तो जो अवधेश बोला, ठीक है, मैं कल सखी को बता दूंगा कि रोहन के यहाँ रहने से हमें कोई दिक्कत नहीं है और अब रोहन हमारी जिम्मेदारी है। मालती अवधेश का फैसला सुनकर खुश हो गई और अगली सुबह अवधेश ने सखी से बात कर ली। सखी बोली, बहुत बहुत धन्यवाद भैया, मुझे आपसे यही उम्मीद थी और मुझे मालूम था कि आप लोग मुझे निराश नहीं करेंगे। भैया मेरी भी मजबूरी है, वरना मैं आप लोगों को परेशान कभी नहीं करती। अवधेश बोला, नहीं सखी, तुम मेरी सगी बहन नहीं, लेकिन मैंने हमेशा तुम्हें अपनी सगी बहन की तरह माना है। ऐसे में तुम इस दरवाजे से निराश होकर चली जाओ, ऐसा कभी नहीं होगा। सखी बोली, सच कहा भैया, आप बहुत अच्छे हैं। पास खड़ा रोहन उनकी सारी बातें सुन रहा था। सखी ने उससे कहा, रोहन तुम अब से मामा के पास रहकर पढ़ोगे और किसी को तंग मत करना। बेटा समझदारी के साथ रहोगे तो जीवन सुधर जाएगा। जीवन तो बहुत सुधरा हुआ है बुआ, जो चंचल हंसकर बोली। तो वह कहने लगी, हाँ तो फिर चंचल अपने छोटे भाई पर भी नजर रखना। चंचल बोली, ठीक है बुआ, आप इसकी चिंता मत करो, रोहन के लिए तो मैं इसके लिए कान खींच कर रखूंगी इसका। तो सखी बोली, ये हुई ना अच्छी बहनों वाली बात, ठीक है भैया अब मैं चलती हूँ, कहकर सखी चली गई। मालती ने भी मान लिया कि उसके एक नहीं दो बेटे हैं। अगले ही दिन अवधेश ने रोहन का दाखिला जीवन के स्कूल में करा दिया। अब रोहन और जीवन का साथ रात दिन का साथ था, साथ खाना पीना, हंसना बोलना, पढ़ना खेलना। रोहन के आ जाने के बाद जीवन का पढ़ने में कम मन लगने लगा और चंचल जीवन को बहुत समझाने की कोशिश करती, किंतु जीवन को तो बस रोहन का साथ ही प्यारा था। जीवन को बिगड़ता देख कलावती बहुत खुश थी। बड़ा नाज था, वह सोचती अपने मन में, मेरी बेटी को बड़ा नाज था अपने लाडले पर, बिगड़ता चला जा रहा है, पढ़ाई में गधा हो गया है गधा, वो नजर ही नहीं आता। तब धनिया ने कहा, हाँ बहन कलावती, आपने सही कहा, मैंने भी कल नुक्कड़ वाली दुकान पर इन्हें बीड़ी पीते हुए देखा था। तो वह कहने लगी कलावती, सही कहा बहन, पर हमें क्या, हम तो बिना कुछ बोले ही बदनाम है। कलावती जो कुटिल मुस्कान मुस्कुराते हुए बोली, अरे ओ कन्हैया, कन्हैया ने तो इस बार कई बार दारू के ठेके पर भी देखा है, धनिया बताने लगी, और वो भी चुप ही रहता है। पता चला किसी से तो कहा, इस बुढ़ापे में बैठे बिठाए जो रोटी मिल रही है कहीं वो भी बंद ना हो जाए, इसलिए कन्हैया भी चुप है कि अब इस हवेली से निकलकर वो जाएंगे कहाँ। तब कलावती बोली, सही कहा धनिया, अपनी भी यही हालत है, देखती नहीं अपनी बहू रानी को कभी सीधे मुंह बात ही नहीं करती। अरे दो ढाई साल की थी तब इसके बाबा जो मुझे ब्याह करके लाए थे, अपनी सगी औलाद मानकर सीने से लगा लिया था, तब से अब तक इसे और कलुआ में कोई फर्क नहीं किया। फिर भी जब देखो हुक्का पानी लेकर चढ़ बैठती है मेरे ऊपर, और मैं तो इसकी शादी की भी वजह मेरी वजह से हुई थी धनिया।
अगर मैं नहीं टिटपंग रचती तो इसकी शादी कैसे होती, कैसे यह इस हवेली की मालकिन बनती। अगर मैं जमींदार बाबू से न्याय के लिए ना लड़ती तो आज यह किसी को अपना मुंह दिखाने के लायक नहीं रहती। पड़ी होती किसी खेत में, किसी मजदूरी में काम करती हुई रहती, तब इसे पता चलता कि और मुझे जो लेकर सुनाती रहती है, खेत में मजदूरी कर रही होती कहीं। धनिया और कलावती अपनी बातों में व्यस्त थी। उन्हें मालूम भी नहीं था कि मालती दरवाजे के बाहर से उनकी बातें सुन रही थी। मालती ने कहा, सही कहा माँ, आज मैं जो भी हूँ सिर्फ आपकी वजह से ही हूँ और आपके लिए आपकी आभारी हूँ, आपका सम्मान करती हूँ, लेकिन क्या आप जो इस उम्र में कर रही हैं वो आपको शोभा देता है? और धनिया, तुम्हारे ससुराल में कोई तो अपना होगा, सोचती हूँ तुम्हें भी इस उम्र में तुम्हारे घर विदा कर दूँ। तो धनिया कहने लगी, कैसी बातें कर रही हो बहुरानी, इस बुढ़ापे में यह देहरी छोड़कर मैं कहाँ जाऊंगी? तो मालती बोली, तो फिर दोनों लोग मेरी बात ध्यान से सुन लीजिए। आज के बाद अगर मैंने आप लोगों को ये फालतू की बातें करते सुना तो धनिया तुम्हें तुम्हारी ससुराल पहुंचा दूंगी। और अम्मा सोचती हूँ हमारा गांव वाला घर भी जो बंद पड़ा है उसे ठीक करा ही देती हूँ, क्योंकि तुम वहाँ रहोगी तो तुम्हें अच्छा भी लगेगा। मालती को इस तरह गुस्से में देखकर दोनों चुप हो गई। उनका चेहरा देखकर मालती को हंसी आ गई। वह रसोई से बाहर आ गई। बाहर आकर देखा तो संगीता खड़ी थी। संगीता मालती को देखकर मुस्कुरा दी। मालती भी उसको देखकर हंस दी। मालती से संगीता कहने लगी, दीदी आप इनको कितना भी समझाने की कोशिश करती हैं, लेकिन ये लोग कुछ समझने को तैयार ही नहीं है। मालती कहने लगी, कोई बात नहीं संगीता, बुढ़ापे की उम्र कुछ ऐसी ही होती है और फिर इस उम्र में इनके पास कोई काम भी तो नहीं है, बस इसलिए बैठकर पंचायतबाजी करती हैं। संगीता ने धीरे से कहा, सही कहा दीदी, अगर ये आप इनकी जगह कोई और होता ना तो शायद वाकई हम सबको कब का इस हवेली से बाहर पुराने घर में पहुंचा चुका होता। तो मालती कहने लगी, ये क्या कह रही हो संगीता, तुम तो मेरे अपने कलुआ की पत्नी हो, कलुआ मेरे लिए मेरे बच्चे की तरह है, इसलिए तुम्हें या अम्मा को इस हवेली से बाहर उस घर में अकेला छोड़ना ऐसा कभी नहीं हो सकता। संगीता कहने लगी, सच में दीदी आप बहुत अच्छी हैं, आपने कभी भी किसी की कमी का एहसास नहीं होने दिया। कामनी चंचल जीवन मुझे मेरे बच्चों की तरह प्यारे लगते हैं। मालती हंसते हुए कहने लगी, अच्छा चलो चलो, बहुत हुई चापलूसी, अब खाना वाना खाया जाए। तो संगीता कहने लगी, हाँ दीदी मैं खाना लगाती हूँ। संगीता, मालती कहने लगी, जाओ तुम रसोई में सबके लिए खाना लगाओ, मैं और अभी कन्हैया से और मिलकर आती हूँ।
तो संगीता बोली, ठीक है दीदी। मालती कन्हैया के पास गई, उससे कहने लगी, कन्हैया क्या हो रहा है? कन्हैया बोला, कुछ नहीं बहुरानी, बस पौधे की गुड़ाई कर रहा हूँ। तो मालती कहने लगी, अच्छा कन्हैया, क्या मैं तुम्हें कभी, मैंने तुम्हें कभी गैर समझा है? कन्हैया बोला, नहीं बहुरानी, कैसी बातें कर रही हो, आप तो हमेशा से ही हमारे भले की बात कर रही हो, आपने कभी भी हमें गैर नहीं समझा। तो मालती बोली, अच्छा तो फिर कन्हैया, तुम कोई भी बात मुझसे छुपाते क्यों हो? तो कन्हैया बोला, नहीं बहुरानी, मैंने तो आपसे कुछ नहीं छिपाया। तो मालती कहने लगी, क्यों, क्या तुमने रोहन और जीवन के बारे में मुझसे कुछ नहीं छिपाया? कन्हैया बोला, क्या बहुरानी? तो मालती बोली, सोचो कन्हैया, कहीं कुछ ऐसा हो जो नहीं तुमने मुझे बताया है या बताना नहीं चाहिए, लेकिन तुम मुझे कुछ बता नहीं रहे हो, सोचो। कन्हैया समझ गया कि मालती किस विषय में बात करना चाहती है। कन्हैया बोला, जी बहुरानी, वह तो बस। तो मालती बोली, नहीं कन्हैया, मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहती हूँ। तो कन्हैया बोला, बहुरानी, दरअसल मैं मैं बहुत दिनों से आपसे कहना चाह रहा था, पर हिम्मत नहीं हो पा रही थी। अगर तुम मुझसे अपना समझते, तो मालती कहने लगी, तो तुम मुझे जरूर बताते। कन्हैया बोला, बहुरानी, जब मैं रोहन जब से रोहन घर में आए हैं तब से अपने जीवन के स्वभाव में, पढ़ाई लिखाई में, हर चीज़ में बहुत अंतर आ गया है। मैं देखता हूँ उसका मन पढ़ाई में कम और खेलने कूदने में ज़्यादा रहता है। और तो और वो है क्या बहुरानी, मैंने रोहन और जीवन दोनों को एक साथ दारू के ठेके पर भी देखा। रोहन वहाँ दारू पी रहा था और जीवन खड़ा हुआ था। मालती बोली, अच्छा तो यह बात है। तो कन्हैया बोला, बहुरानी, लेकिन आप मेरा नाम मत लगाना, क्योंकि रोहन ने मुझे वहाँ पर देख लिया था। मालती बोली, ओ तो यह बात है, ठीक है, अब तुम अपना काम करो और सुनो, जब भी कुछ ऐसा गलत दिखे तो निसंकोच मुझे बता दिया करो, मुझे कभी किसी बात का बुरा नहीं लगेगा, बल्कि मुझे खुशी होगी कि तुम बच्चों को, तुम्हें जो बच्चों की इतनी चिंता है। कन्हैया बोला, जी मालकिन। मालती के चेहरे पर चिंता की लकीरें खिंचाई। वह सोचने लगी, सही कहा था सखी ने, रोहन के ऊपर उसके पिता का असर है, इसलिए कहते हैं अगर बच्चों को आपको सही दिशा देनी है तो माता पिता का सही दिशा में चलना बहुत जरूरी है। रोहन को सुधारने के लिए उसके साथ कड़ाई से पेश आना होगा और जीवन समझदार है, उसे समझाने से वो समझ जाएगा। क्या वो मुझे अवधेश बाबू को यह सब बताना चाहिए? अभी मालती इन्हीं विचारों में खोई हुई थी कि चंचल ने कमरे में प्रवेश किया और बोली, अम्मा देखो ना, आज जीवन की छमाही का परिणाम आया है और इसके कितने खराब अंक आए हैं। मालती बोली, अच्छा दिखा तो सही। तो चंचल बोली, देखो अम्मा। मालती ने देखा जीवन का परिणाम पत्र देखते ही मालती का गुस्सा सातवें आसमान पर जा पहुंचा। कल तक अपनी कक्षा में प्रथम आने वाला बच्चा आज कक्षा में सत्रहवें स्थान पर था। अम्मा, चंचल कहने लगी, कल पिताजी को मास्टर साहब ने स्कूल में बुलाया है, जीवन कहाँ है अम्मा? तो मालती बोली, अपने कमरे में, आपने कमरे में बैठा होगा।
तो वह बोले, और रोहन? वो भी उसी के साथ है, वो तो फेल ही हो गया ना। ठीक है, चलो देखते हैं दोनों को। अब जो अवधेश बाबू भी आ गए थे, वो भी चल दिए। ठीक है, चलो देखते हैं दोनों को। कुछ देर में जीवन और रोहन मालती के आगे खड़े हुए थे। जीवन, यह सब क्या है? हमें तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। जीवन कुछ नहीं बोला। बेटा, पिताजी कितने दुखी होंगे अगर उन्हें पता चलेगा। हम्म तुमने कभी सोचा है बेटा, तुम्हारे कक्षा में इतने कम अंक आए हैं? तो जीवन कहने लगा, माँ मुझे नहीं पता, मैंने तो बहुत मेहनत से पढ़ा था, लेकिन कितना खराब परिणाम निकला, मैंने नहीं सोचा था। तब मालती देवी बोली, देखो गलत कह रहे हो जीवन, आजकल मैं देख रही हूँ तुम्हारा पढ़ने में मन नहीं लग रहा, खेल कूद में ज्यादा मन लगता है, सारा दिन इधर उधर घूमते हो, शाम को पिताजी को दिखाने के लिए झूठ झूठ मूठ को किताब खोलकर बैठ जाते हो। बेटा हम तुम्हारे माता पिता हैं, तुम हमें इस तरह बेवकूफ़ नहीं बना सकते। मालती गुस्से में बोली। जीवन बोला, नहीं माँ, ऐसी बात नहीं है। तो वह कहने लगे, चुप रहो, आने दो आज तुम्हारे पिताजी को, आज उन्हें तुम्हारी सारी गलतियां बताऊंगी, तुम किस तरह पढ़ाई से दूर होते जा रहे हो। जीवन बोला, नहीं माँ, ऐसा मत करना, पिताजी बहुत नाराज होंगे, इस बार मुझे माफ़ कर दो, देखना अगली बार मैं परीक्षा में अच्छे अंक लेकर आऊँगा, यह मेरा आपसे वादा है। मालती कुछ नहीं बोली। और रोहन बेटा, यह तुम फेल हो ही गए, कितनी उम्मीदों के साथ तुम्हारी माँ ने तुम्हें हमारे पास पढ़ने के लिए छोड़ा था और यह अंक लेकर आए हो तुम। कभी सोचा है जब उन्हें पता चलेगा तो वह कितनी दुखी होंगी? रोहन सिर झुकाए जो मालती की बातें सुन रहा था। शाम को जब अवधेश बाबू को सारी बातें पता चली तो उन्होंने जो जीवन और रोहन को बहुत समझाया। जीवन समझदार था, उसके बिगड़ने की तो शुरुआत थी, इसलिए उसे मालती और अवधेश की बातें जल्दी समझ आ गईं और उसने अपने अम्मा और पिताजी से वादा किया कि वह आगे से कोई गलती नहीं करेगा, पढ़ाई पर पूरा ध्यान देगा। लेकिन रोहन ने अवधेश और मालती से माफ़ी मांगकर अपना पल्ला झाड़ लिया था। अगले दिन जब अवधेश जीवन के स्कूल गए और मास्टर जी से मिले तो मास्टर साहब ने अवधेश से यही कहा, यदि जीवन का अच्छा भविष्य चाहते हो तो उसे रोहन से दूर रखो। लेकिन यह तो असंभव था, यदि अवधेश ऐसा करते हैं तो सखी से रिश्ते बिगड़ सकते थे। इसलिए अवधेश ने एक बार फिर से रोहन को समझाया और चेतावनी भी दी कि यदि उसने स्वयं में सुधार नहीं किया तो वह उसे उसके गांव वापस भेज देगा। स्वयं को सुधारने की बात करके रोहन ने गांव न जाने की बात कही और ऐसे में अवधेश ने रोहन को एक और मौका देना उचित समझा।
फिर समय थोड़ा और बीता और जो एक साल के अंदर ही जो चंचल की भी शादी हो गई। चंचल का पति एक अच्छी कंपनी में काम करता था और परिवार भी बहुत अच्छा था, लेकिन कहते हैं ना, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। कामनी और कंचन के स्तर में जमीन आसमान का अंतर था, लेकिन दोनों बहनों के व्यवहार में कोई अंतर नहीं आया। दोनों आपस में बहुत मिलजुल कर रहती थीं और दोनों के पति भी एक दूसरे को बहुत सम्मान देते थे। कामनी के एक बेटा था जिसका नाम उसने सूरज रखा। नटखट सूरज सभी की आंखों का तारा था। सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। सच में मालती को तो नाज था अपनी किस्मत पर, लेकिन कभी-कभी अपने बाबा की बहुत याद आती थी उसे। बरसों पहले पता नहीं कहाँ चले गए थे। आज भरी भीड़ में से उसकी नजरें आज भी अपने बाबा को ही ढूंढती थी, शायद कहीं नजर आ जाए। जानती थी इतने साल बाद बाबा लौटेंगे नहीं, आना होता तो कब के आ जाते, लेकिन आस थी कि टूटती नहीं थी। जमींदार बाबा ने बहुत प्यार दिया, कभी बाबा की कमी महसूस नहीं होने दी। वो थी ही क्या हवेली में, बस एक नौकरानी, और वो भी उसकी परिस्थितियों को देखते हुए जमींदार बाबा को उस पर दया आ गई और उसे नौकरी दे दी। लेकिन जमींदार बाबा ने कभी भी उसे नौकरानी नहीं समझा, बल्कि नौकरानी से उसे अपनी बहू रानी होने का दर्जा दिया। हवेली को माल हवेली की मालकिन बना दिया। उन्होंने पूरा विश्वास था कि अवधेश की माँ के बाद मालती ही उसकी विरासत को भली भांति संभाल सकती है, और मालती उनकी उम्मीदों पर खरी भी उतरी। जमींदार बाबा के जीते जी मालती ने उन्हें कभी कोई शिकायत नहीं होने दी। और अम्मा, अम्मा की तो बात ही अलग ही थी। सच अगर वो ना होती तो जीवन की राह कितनी कठिन होती। जन्म देने वाली माँ की तो शायद उसने शकल भी नहीं देखी थी। जब से होश संभाला कलावती को ही अम्मा समझा और अपने पास में पाया, दुख सुख में साथ देखा। सच अगर कलावती अम्मा ना होती तो शायद अवधेश बाबू का साथ भी नहीं मिला होता। उनकी हिम्मत ही तो थी जिसने अवधेश बाबू और उसके प्यार को बल दिया। हर कोशिश की थी अम्मा ने कि अवधेश बाबू से उसकी शादी हो जाए। कितनी हिम्मत से जमींदार बाबू के आगे अड़कर खड़ी हो गई थी। अम्मा ने ही उसे अपने अधिकारों के लिए बोलना सिखाया था। और उसके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण इंसान अवधेश बाबू, जिन्होंने उसे अपने दिल में जगह दी, जिंदगी में जगह दी। ना जाने कब और कैसे उन्हें जो मालती से प्यार हो गया और जीवन से उठाकर आसमान की ऊंचाइयों पर बैठा दिया। अरे मैंने तो जीवन में कभी सोचा भी नहीं था कि इतनी बड़ी हवेली की मालिक की, की दो कौड़ी की नौकरानी से जो उसे प्यार हो जाएगा। अवधेश बाबू तो मुझे भी बहुत पसंद थे, किंतु अवधेश बाबू ने अपनी चाहत को अंजाम दिया, उससे शादी करके उसे पूरे समाज में मान सम्मान दिलाया और अब तीन प्यारे प्यारे बच्चे।
आज सब कुछ तो है मालती के पास, कलुआ है, संगीता, सखी जैसे रिश्ते, हर समय उसके साथ देने वाली धनिया, कन्हैया, केशव भैया, और क्या चाहिए। बेटियां अपने घर में खुश हैं, बस अब जीवन की शादी और हो जाए और रोहन भी पढ़ लिख कर अपने घर चला जाए, बस और क्या चाहिए। यही सोचते सोचते मालती की आंख लग गई, उसे पता ही नहीं चला। दोस्तों, जीवन में कब कौन सा मोड़ आ जाए यह किसी को नहीं पता होता, इसलिए शारीरिक और मानसिक दोनों तरह से हमें हर समय परिस्थितियों के लिए तैयार रहना चाहिए। मालती ने भविष्य में जितना आसान और खूबसूरत सोच रखा था कि मेरा भविष्य इतना अच्छा होगा, लेकिन उतना नहीं था। लेकिन समय में यही दोष है, अच्छा हो या बुरा कभी बताकर नहीं आता, और भाग्य में कौन, भाग्य के लेखे से कौन बच पाया है। यह तो भाग्य में जो लिखा है वो तो होकर ही रहता है। वह लहर होती है जो कभी डुबाती है तो कभी उभारती है, लेकिन कब और कैसे ये किसी को नहीं पता होता। जब लगने लगता है कि अब सब ठीक है, तभी सब कुछ बिखर जाता है और उसे समेटते समेटते सारी जिंदगी लग जाती है। चंचल की शादी के पाँच साल बीत गए।